नमस्कार और एक बार फिर से हम बात करने की कोशिश करेंगे कल भी हमने की थी कि महराश की राजनीती में आकर ये हो क्या रहा है क्यों मचा है घमासान महराश का मुख्यमंत्री कौन होगा इसको लेकर शिफसेना और बीजेपी के बीच अभी समझहोता नहीं हो पाया है संजराउत ने कहा है कि सभी पार्टियां हमारे संपर्क में हैं थोड़ी दिर में शिफसेना के विधायक राजपाल से भी मुलाखात करेंगे उधर मुमई में शिफसेना विधायक दलकी बैठक भी हुई जिसमें एक नाश शिंदे को शिफसेना का विधायक दलका नेता च में सरकार बनाने के लिए गड़ बंदन करना ही पड़ेगा वही माराश्च में मुख्यमंत्रि पत पर जारी घमासान के बीच बुद्वार को बीजेपी विधायकदल की बैचक में मुख्यमंत्री दिवेंद्रィ फन्रिडवीस को विधागदल का नेता चुना गया इसके बाद फन्रिडवीस ने कहा कि जनता ने महा गडवन्दन को चुना है यारी उसी को वोट दिया है किसी अवबापर भरोसा ना करें उन्होंने आगे कहा कि राजमे गडवन्दन की सरकार बनेगी पूरे विश्वास के साथ फन्रिडवीस ने अपनी बातों को दोहराया तो वही शिवसियना के विधायक दल की बैठे के बाद एक बार फिर संजराउत का बड़ा बयान सामने आया संजराउत ने कहा कि सभी पार्टियां शिवसियना के संपर्क में हैं उन्होंने क्या कहा आईए सुनते है और वही कॉंग्रिस के दो नेता महराश में शिवसियना को समर्थन देने पर अलग अलग बयान दे रहे हैं ऐसा क्यों मलिका औ। और ज़्चुन क्षड़गे का कहना है कि हम किसी भी हाल में शिवसियना को समर्थन नहीं देंगे नेता हुसेन दलवाई ने कहा है कि शिफसेना कई मौकों पर कॉंग्रिस की मदद की है और ऐसे में बीजेपी को रोकने के लिए शिफसेना अगर समर्थन मांगती है तो हमें एतराज नहीं है या हम विचार करेंगे तो बड़े नेता पार्डी के खड़गे हैं जो बयान देते हैं कि इसके बारे में हम सोची नहीं सकते क्योंकि जो विचार धारा है वो ही बिल्कुल अलग है आए सुनते हैं ये दो बयान आइडेलोजिकल फाइड दिये हैं बीजेपी और सिवसेना के खिलाब तो उनके साथ बादचीत का सवाल ही नहीं होता है अब प्रफोजल तो आने तो दे सकते हैं मैंने तो खुलम को लगा है कि अगर बीजेपी को बाजू रखना है तो यह विचार हम जरूर करेंगे क्योंकि शिवसेने ने कॉंग्रस को हमेशा मदद किया है इंदिरा जी के जमाने में की अंतुले साब के जमाने में की प्रतिभा ताई जब प्रिसिडेंशियल इलक्शन लड़ रही थी तब कि हम यह बात याद ज़रूर रखते हैं और हमारे सही होगी राहूल अस्थाना हमारे साथ जुड़ गया है मुंबाई से राहूल ताजा अपडेट क्या है कब तक यह विधायक शिवसेना के राजपाल से मुलाखात करेंगे इसका मतलब है कि शिवसेना का पूरा डेलिगेशन है विधायकों का जिसमें खुद आधित्य ठाकरे भी मौझूद है यह सभी पूरा पूरा जो यह डेलिगेशन है यह गवर्नर हाउस छे बजे पहुच जाएगा और छे बजे गवर्नर के साथ मिटिंग होगी उद्दब ठाकरे ने यह कहा है कि गवर्नर से मिलने का जो मकसद है वो यही है कि महराश्टर में हाली में जो बारिश हुई है उसके चलते किसानों का नुकसान हुआ है किसानों को अच्छा जो है वो रिलिप मिला जाए सरकार से मदद मिले इस वाजे से एक रिक्वेस्ट क अपनी कुछ बाते रखें लेकिन यह सब तभी पता चलेगे जब गवर्नर और शिपसेना के डेलिगेशन की मीटेई पूरी हो जाती है लेकिन लेकिन राहूल जी राहूल हमारे कुछ ऐसे सूत्र भी तो होते हैं जो जानकारी देते हैं क्या यह यह जो फिल्म का जो क्लाइम सामने आ जाते हैं तो यह जो एक पावर की जो एक होड़ सी लगी हुई है इसमें क्या लगता है आपको कि क्लाइमेक्स एंड में यही होने वाला है ना एक दम सही का आपने देखिया लगातर हम तो यही दावा कर रहे हैं कि लास्ट में होगा यही कि शिफसेना और बीजेपी मिलके सरकार बना लेगी लेकिन शिफसेना जो अभी भी 50-50 परसेंट जो पावर शेरिंग है उस पे जो अड़ी है वो बार्गिरिंग के लिए कर र बनाएगी ऐसा पॉलिटिकल पंडिट्स भी कह रहे हैं हम भी कही न कई यही बानके चल रहे हैं लेकिन अभी तक या राहूल जल्दी से जानकारी दे हमारे जो खास मेमान है वो भी इंतिजार कर रहे हैं कॉंग्रेस एंसीपी की मुलखात हुई है क्या इसको लेकर देखें कॉंग्रेस एंसीपी लगातार एक दूसरे के संपर्क में है लेकिन दो अलग अलग चीजे है अजीत पावर यह कह रहे हैं कि राजनीती में कोई किसी का दुश्मन नहीं होता इसका मतलब वो कह रहे हैं कि वो शिवसेना के साथ भी जा सकते हैं और बीजबी के करेंगे तो इस तरीक एका कन्फूजन अभी भी बना हुआ है शिवसेना ने कॉंग्रेस को एप्रोच नहीं किया है एंसीपी को एप्रोच नहीं किया है लेकिन ये दोनों ही पार्टिया खुले तौर पे कह रहे हैं कि जो भी हमें अप्रोच करेगा हम उस पे चर्चा करें करेंगे तो अभी भी एक स्टेलमेट की सिच्वेशन बनी हुए जी राहुल एक बार फिर से हम कोशिश करेंगे आपके पास आने की और जानकारी लेने की ताजा अपडेट लेने की फिलाल भूत-बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए दिनेज जी आप एका रुक करें कर दोनों को मेंड़ दिया है कि मिलकर सरकार बनाने का इसमें कहां से दिक्कत है लोगों को घमासान दिखता है अब अस्मर्ड कीजिए कि केज में सरकार में स्युसेना साथ हमारे थी लेकिन पांट साल और लड़ते रहे हैं इसी कोई बात नहीं हम मुंबाई में लड़ते हैं कि कि सी मामलिंए दाल के हैं उसे ना कहे रहे है कि सारे दल के लोग हमारे संपर्गे भार्भती जwnoंता पार्टीब होना भी चाहिए कोई कर सम्थर हुंपर्ध हो थो दूस्मनी थोड़ी है यह और कंग्रेस के नेता बैटे है धूस इसलिए चांस नहीं है कांग्रेश पार्टी के दो बड़े नेताओं को आपने भी इस्टेटमेंट सुनाया उन्होंने यह कहा कि आधे इधर जाओ आधे उधर जाओ बाकी मेरे साथ आओ यह स्थिति है तो जैसे सोले फिल्म का डायलाग था ना वही आसरानी वाला निमार है है क्या इसको लेकर दिने जी ने बड़ा अच्छा वाशन दिया मैं उनको पहले तो ही याद दिला देना चाहता हूं अभी सो दिन के करीब हुए है लोगसा चुना हुए ऐसा क्या हुआ कि लोगसा चुनाओं में आपकी सीट तीन सो पार और अब आपके जहां भी चुना ह हुए जैसे बिहार में भी हमारी पांच हमेले शीट के आए हैं जोर यहाँ भी आपको सरकार बनाने के लिए लाले पड़ गए今 में आपको याद दोन देना चाहता हूं आगए हुए और तारी के पहले तो सरकार बनानी है चोबिस सारी के रिजलट आय को हुआ है गए हरियाना में आपने दुशिंद जी नाम की बेसागी पकड़ ली और महराश्ट में भी आप बेसागी ढूंड रहे हैं और अभी आपने मंच के माधियम से लाखो क्रोड़ों लोग जो इस समय सारा समय न्यूस डिवेट को देख रहे हैं अभी आपने उनके सब के सामने जूट बुलागी कि कोई धमासान नहीं है अगर घमासान नहीं होता तो मैं आपको याद दिलाना देना चाहता हूं आठ तारी से पहले तो सरकार बनानी है चोबिस सारी के रिजल्ट आया हुआ है हाल्याना में बिसाक्री मिलगी आपको 27 तारी सरकार बनानी है और आज यह महाल यह है कि भी देखा जाए कि शिवसेना जो है इनका डिप्टी सीम और इनका 50 50% की भागेदारी उनकी ठीक है या इनका सीम बने और उनके मंतरी चाहिए 40% बने नंबर तीसरा अभी तक तो देखी आप क्या कोई हल चल ली थी आप लोग यह मान चुके थे क्या विपक् खुद चल के आती है खुद आके बात करती है तो कॉंग्रेस और एंसीबी अपनी कुछ वाजीब शर्तों पे नियम पे जन हित को देखते हुए अपना समर्तन बाहर से दे दे और सिर्फ सरकार बने यह भी हो सकता है लेकिन हमें इतना पता है बीजेबी सरकार जहां भी बन अब बने जा रहा है ना दिकत यह है दिकत क्या है कि कम सीडे आपको भी तकलीफ है ना आप अपनी चिंता नहीं कर रहे हैं आपको को कोई पूच नहीं रहा है महाराष्ट में इस बत दिखाई दे रही है इसको कैसे देखते हैं देखिए यह सिर्फ जो है कि अपना दबदबा इस्ताफित करने के लिए और ज्यादा हिस्सा ले लेने सत्ता में ज्यादा हिस्सा ले लेने की कवायच चल रही है उसे में रशा क्या मांग सकती है अब सी से कम आ गई वो डेप्टी सियम में आ गई लेकिन पेंच फसा हुआ है कि जो मलाइदार जो है मंतराले हैं जो महत्पूर मंतराले हैं वो होम है हाना कि भी जेपी फिनेंस देने को तैयार हो गई है लेकिन होम है अर्बन डेवलेप्मेंट है और पी डेवलूडी है यह जो वो चाह रही है और वो चाह रही कि बराबर बराबर वहां पे 50-50 का फार्मूला अगर नभी हो तो कम से कम हमें वह तेरा जो तेरा डिपार्टमन जो है बीजेपी देने वो तयार हो गई है ठीक है वो अठारा माग रहे हैं शिव सनावाल इटारा माग रहे हैं अधित ठाकरे का चुनाओ नहीं हुआ लीडर अपने तका इससे साफ हो गया कि उन्होंने गिव अप कर दिया है चीफ मिनिस्टर की पोस्ट को ठीक है तो अब राजपाल से जो मुलाखात होगी उसमें क्या बात हो सकती है शिव सेना की दरस से देखिए मुझे लगता है फ तो वो उसके लिए आइडियोलिजिकल प्राव्लम नहीं है कॉंग्रेस भी पहले जो है शिव सेना का सपोर्ड ले चुकी है जब अंतुले जी थे उस ताइम में ले चुकी है तो इस तरह से जो है कि इस समय कोई भी एक कुश्ट तरता है लेकिन मुझे रखता है अंत में स जुड़गे हैं सिंग साब आप इसको कैसे देखते हैं क्योंकि यह तो दबाब की राजनीती ही चल रही ती शिव से ना के दरब से लोगों पर क्या असर पड़ता है जिनोंने वोट दिया है बीजेपी जो कहती है कि आपके गडबंधन को हमारे गडबंधन को वोट दिया है तो आप कहीं ना कहीं वो गडब शर्मिंदा तो नहीं होते ना लोग बहुत सौर्ट होता है अगला एलेक्शन पांच वर्सों के लागों तो इसलिए अभी जनता जो भी सोचे तातकालिक होता है और सबसे बड़ी बात है नेचूरल एलाइंस है शिव सेना और भारतिये जनता पाटी का तो अगर एलोग इससे इतर हट कर और काम करते हैं और दूसरे एलाइंस के फेरे में रहते हैं तब संदेश गलत जाना था तो अब शिव सेना ने टोन डाउन कर लिया है डिप्टी चिप मिनिस्टर का पत तो मिलेगा ही और जाहिर सी बात है कि मंत्राले कौन है और क्या है लेकिन मैं यह कहूंगा कि परतेे फाटी यह चाहती है कि उसके बरहत मिले और जनता के बीच में अधिक से एधिक जयेएं और अपना प्रचार प्रसार भरपूर धंग से करें तो जाहिट सी बात है शिवसेना एक मजबूत पार्टनर है भारतिय जन्ता पाटी का तो ऐसी इस्थिति में एक दवाब की राजनीती वो बना रहे हैं लेकिन वो भी जानते हैं कि मुख मंत्री का पद उनको मिलना नहीं था और यह बार-बार वो बोल भी रहे थे कि हमारी तैयारी दो साल से चल रही है चुनाओ की काफी तैयारियों के मोड में और एक्शन में यह लोग दिखाई दे रहे थे और यह भी कहा गया था कि इस बार जो है बिल्कुल बराबरी का मुकाबला होगा तो अब चोटे भाई की सब्सक्राइब करने चाहिए और सबको चाहिए कि जब आप सरकार मिल्जूल कर चलाते हैं तो आपको भी चाहिए कि आपका जो अधिकार इसको प्राप्ट करें लेकिन सिर्फ मेरा एक निवेदा नहीं इसी तरह कि चर्चा अभी विस्तार में लोग कर रहे थे मंद बंदर फोल यजब दो भी हार को लेकि चर्चा करे थे कि नहीं बहुétais चारे हं राजनी चर्चा कर रहे थे लोग और क्या प्रेडाम हुए उसी तरह की चर्चार मंगढंत कहानी लोग जो भी पतकार जो भी वी पाजनीतिक विस्रेशर है कि इतने मंत्राल है उनको मिल गया इतने पिर्चर्ट कहीं मामला नहीं आया आज गवर्नर से मिलने जा रहे हैं सी उसेना की तरफ से जो अथेंटिक बात कहीं गई ओ यह कहीं गई कि किसानों की समच्याओं के लिए कर लिए एक बात लेकिन हम लोग शूट हम लोग कयास इसी में परिस्व पर analis यह भी तो outdoor नहीं होना चाहिए हुमारा आपका खेत और मिर्ट काने विचार धारा का नतर है विचार धारा को लेकर और सजी में विचार दालो राज करो आपकी विचार दालो राज करो कि नहीं आप लूट लो राज करो तो आप चले गए नहीं चले गए आप लोग अब आप कहीं नेपत में रहिए देखिए आप सिर्फ साथ तारीक ते कैसे करिया उस सब कुछ हो गया है साथ आठ तारीक के पहले पले भारती जनता पायटी का मुखमंत्री वहाँ सपत लेगा सिहुसे लोग तुम लोगों किसी नहीं आत तक नहीं किया आप इस देश को आपको कि आपको इस में मिस्तर निपथ में रहिए हैं अब रहें हैं परिवार के लिए कर रहा है नहीं नहीं तो क्या डिप्टी सीम जो है यह आधित ठाकरे बन सकते हैं यह पहले कर दिया गया था चिए अधित रहीं कर दिया गया है तो वही मुख्यमंत्री बनेगे कि यही होता है कि आप किसी बड़े नेता के या मानी जो एक परिवार वाद चलता है तो उसमें सबसे ऊची पोस होती इसमें बढ़ा आता है उनके आगे के राज़ितिक करियर के लिए अच्छा मैसेज नहीं होगा लेकिन मुझे नहीं रिखता कि वो बना जाएगा लेकिन में वह बात देखे और दूसरे वाद मैं कहूंगा कि जो बात कही गई है शेवसिना की तरब से कि हम जा रहे हैं किसान अचानक वह जहां पर र पर्टी में कि वह जो चाहा रहे हैं वह इनको देदे को कि कल तक यह ख़बर थी कि कही तैयारी नहीं हो रही है विभागों को लेके है और मानेंगे नहीं बिलकुल आज ही ए ख़बर थी सुबह ख़बर थी बारा एक की ख़बर कि तैयारी हो गई जब प्लस जो है इतने व वहीं फसा था कि विभाग वाठा मांग रही थी जो कि भाजर बगाओ देने को तैयार नहीं थी असलिए क्या हुम्राजीब घरती जन्ता पाटी की सरकार में यहीं दिक्कत है कि सारे सूत्र फेल हो जाते हैं नूडबंधी में जी एस्टी में ट्रिपल तलाग में 370 में अब हम से के लिए अब तक जाते हैं अप के हरी थी फैसले में एक लिए आप सखराव मैं कंपर भिपच्छ की भूमिका में तो रही है उसी नहीं जयार ते जन्ता के जवाब को जो भी जन्ता का फैसला है जबाटी लोगतंतमे जन्ता बहुतार नहीं और किसानों का मुद्दा लेके जा रहे हैं जी ठीक है शिवसेना के तवाम नेता किसानों का मुद्दा लेके जा जैसा कि दिनेश जी ने कहा कि कोई और मुद्दा नहीं है अब देखना ये होगा कि जब बाहर निकलेंगे तो क्या मीडिया से रूबरू होंगे क्या मीडिया के सवालों का जवाब देंगे क्या ये उठक पटक नहीं है क्या ये मीडिया की बनाई हुई बाते हैं ये तमाम चीजे क्या कुछ दिनों में क्लियर हो पाएगा या नहीं क्योंकि पिछले चार-पांच जिनों से ये घमासान लगातार जारी है जब से नतीजे सामने आए हैं दॉक्टर सिंग पृत्विरा चौवार कहते हैं कि अगर शिफसेना प्रिस्ताव देगी और ये प्रपोजल देगी तो हम उस पर सोच विचार करेंगे फिर वो अपने बयान से पलट जाते हैं कहते हैं ये नीजी बयान है उसके बाद जो है खड़गे का एक बयान आता है फि क्लियर ढंग से बीजेपी और सिफसेना को मेंडेट दिया है दोनों साथ लरे हैं प्री पोल एलायन्स रहा है टिकट का एड़्जस्मेंट हुआ अब येक मौका यह था कि लग रहा था कि साथ सिफसेना के साथ इनके तालमेल बिगर जाएंगे भरतिये जनता पाटी की बा और सिफसेना को अपने साथ लाया जाए लेकिन उससे सिफसेना को खतम होने का खत्रा है और यही कारन है कि सिफसेना ने अंट अंट तक कंप्रोमाइजिंग पोजीशन में आ गये और यह महसूस किया कि ठीक है हम डिप्टी चिप मिनिस्टर का पद ले लेंगा अब एक ची तो इसको तो एक गलत मेसेज जाता है नहीं? पाटी के साथ भी आए तो ऐसी सिफसेना के पास भी आज कोई दूसरा विकल्प नहीं है और अगर कोई विकल्प होता तो बैचारिक रूप से ज़्यादा कंप्रोमाइज करने की बात होती है और तब वो पूरी तरह से महारास्ट्री की राजनीती में तटस्ट हो जाते है और उनको उठने में और बहुत मौकरा लगता प्यूश पंजी मैं आखर में चाहूंगी जरूर आप संशेप में बात कहें कि आधित ठाक्रे इस बार क्योंकि परिवार से हैं और मैदान में आया चुनावी मैदान में आया जीत मिली उनको क्या ये घमासान जादा इसलिए निशित रूप से देखी आधि ठाक्रे पहली बार ऐसा हुआ है कि ठाक्रे परिवार से कोई निता उत्रा है और वो इसलिए उतारा गया है ताकि विस्तार हो शिवसेना का विस्तार हो शिवसेना चाहती है कि मारास्टा नो बीजेपी के छोड़के भी खुद की अपनी इस इसलिए उतारा गया था कि एक और इसका विस्तार हो और जो ठाकरे के नाम पर और वोट इनको मिलें और इस लिए मुझे लगता है कि ये तमाम लग रहा है कि कोई निगा है कि आधि पहले भी हुआ है आप सबी का बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में शामिल होने के लिए बड़ी बहस में कल फिर मुलाखातु की पांच बजे नमस्कार और दर्शकों का भी बहुत बहुत शुक्रिया हमें देखने के लिए